ओरियो चाल दोस्तो मस्वलव्लेज के नए प्रोड़क्ट मस्वलव्लेज ISO 0 लांच कर दिये हैं आज की इस वीडियो में हम मस्वलव्लेज के ISO 0 होए के बारे में बात करेंगे क्या ये वहलो अपमानी है कौन लोग इसे यूज कर सकते हैं और किसके लिए ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है इसके बारे में भी बात करने वाले हैं तो बिने किसे देरी किया चलिए सुरू करते हैं दोस्तो मस्वलव्लेज ISO 0 नाम से ही पता चलता है कि इसमें जो होए यूज किया गया है वो है आईसोलेट इसमें काफ्स और कोलेस्टरल 0 है सुगार और टैन्स फैट भी 0 है इसका एक सर्विंग 35 ग्राम के जिसमें आपको 30 ग्राम प्रोटीन मिल जाएंगे मतलब आपको 86% प्रोटीन मिलेंगे जिन्वे 14.15 ग्राम एसेंसेल अमानो असीड 6.64 ग्राम बिसी डावलेस और 5.28 ग्राम गुटामिक असीड आपको मिल जाएंगे जो आपके मासुल ब्रेकडाउन को प्रिवेंट करने में और लीन मासुल मास को मेंटेन करने में काफी हेल्प करेंगे दोस्तो अभी तो यह स्ट्रॉबिर फ्लेवर में अविलेबल है अगे साथ आपको चॉकलेट या अधर्स फ्लेवर में भी मिल जाएंगे इसका जिरो लेक्टोस होने से कोई भी इसको यूज कर सकता है क्योंकि यह इसली डाजेस्टेबल है दोस्तो अभी लांचिंग प्राइस है इसका 4 या 200 रुपीज 2 केजी के प्रोडाक्ट का अगे यह प्राइस इंक्रिस होने वाला है इसे beginner, intermediate या advanced कोई भी यूज कर सकता है और यह lactose-free protein है तो हर किसे को यह पसंद आएंगे लेकिन beginner वालों के लिए यह isolate protein की ज़रूरत अभी नहीं है क्योंकि अभी तो यह price तोड़ा कम है लेकिन कुछ दिन के बाद यह price increase हो जाएंगे तो तब इसे effort करना मुस्किल हो जाएंगे तो जो लोग stage complete करना चाते है या lean muscle maintenance करना चाते है वो लोग इसे use कर सकते है या अगर आप keto diet follow कर रहे हैं तो आप इसे use कर सकते हैं और अगर आपका goal fat loss है तो भी आप इसे use कर सकते हैं दोस्तो यह decent product है description में डिया गया link से आप इसे purchase कर सकते हैं जिससे आपको 250 रुपीज का discount भी मिलेंगे next purchase के लिए दोस्तो आज का हमारा सवाल है hydrolyzed होए और isolate होए का difference क्या है दोस्तो आज बस इतना ही फिर मिलेंगे next वीडियो में तब तक कर लिए stay healthy stay fit